तीज पर्व पर अपने मायके जा रही वृद्ध महिला को durg में मेनोनाइट चर्च के सामने एक महतारी एक्सप्रेस ने ठक्कर मार दी। उस महिला का इलाज जिला अस्पताल में जारी है।
durg के बोरसी निवासी वृद्ध महिला राजकुमारी लहरे को एक सरकारी महतारी एक्सप्रेस वाहन ने ठोकर मार दी और घायल कर दिया। घटना के बाद महतारी एक्सप्रेस वाहन का चालक मौके से फरार भी हो गया। बता दें कि बोरसी निवासी वृद्ध महिला तीज पर मनाने मोटरसाइकिल में से अपने मायके जाने निकली थी, जहां रास्ते में durg के मेनोनाइट चर्च के पास तेज गति से आ रही सरकारी महतारी एक्सप्रेस वाहन ने वृद्ध को अपनी चपेट में ले लिया, जहां महिला को काफी चोटें आई हैं, वहीं उसका इलाज जिला अस्पताल में चल रहा है। वृद्ध महिला के परिजनों का कहना है कि महतारी एक्सप्रेस का वाहन चालक पूरी तरह से नशे में धुत था। इस मामले में durg पुलिस जांच में जुटी हुई है। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.